Hello everyone, XaM GuiDaNce के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं रीजनिंग के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा। बस आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो पहले वीडियो को पॉज करके खुद से सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर लें। कमेंट बॉक्स में आप ये ज़रूर बताना वीडियो आपको कैसा लगा। तो स्टार्ट करेंगे आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन सिटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है। देखो इसमें बोल क्या रहा है, ध्यान से सुनना। क्वेश्चन में बोला गया A B C D E F G and H are eight friends sitting around a circular table facing the centre. बोला जा रहा है एट फ्रेंड्स हैं, ये सारे के सारे फ्रेंड्स एक सर्कुलर टेबल में बैठे और सभी का फेस सेंटर की तरफ है। अब आगे क्या बोला गया, ध्यान से सुनना। आगे बोला गया A seat second to the left of D, यानी ए जो है वो डी के लेफ्ट से दूसरे प्लेस पर है। Who is third to the left of E, जब भी सेंटेंस हमारा हु से कनेक्ट होगा तो ठीक अपने पहले वाले के लिए। Who always अपने एंटीसीडेंट के लिए यूज किया जाएगा और यहाँ पे हु का एंटीसीडेंट है कौन, तो डी, यानी D is third left of E, यानी डी जो है वो ई के लेफ्ट से तीसरे प्लेस पर है। इसके आगे, इसके आगे बोला गया C sits third to the right of G, यानी सी जो है वो जी के राइट से तीसरे प्लेस पर है। फिर बोला गया G is not an immediate neighbour of E, यानी इसका ये मतलब हुआ हु अपने ठीक पहले वाले के लिए यूज होता और हम क्या किए हु वाले प्लेस में जी को रखें, तो G is not an immediate neighbour of E का मतलब हुआ जी और ई आपस में नेबर नहीं है। इसके आगे H sits third to the right of B, इसका ये मतलब हुआ कि एच जो है बी के राइट से तीसरे प्लेस पर है। Who seat second to the right of G, इसका ये मतलब हुआ कि देखो जब भी सेंटेंस हमारा हु से कनेक्ट हुआ तो ठीक पहले वाले के लिए, तो हम ऐसा कह सकते हैं B seat second to the right of G, यानी जी बी जो है वो जी के राइट से दूसरे प्लेस पर है। तो ये हमारा स्टेटमेंट ऑफ कंडीशन था। क्वेश्चन आपसे पूछा गया who is third right of C, यानी सी के राइट से तीसरे प्लेस पर कौन बैठा। चलो इसे अरेंज करते हैं नेक्स्ट स्लाइड से। नेक्स्ट स्लाइड में मैंने कंटेंट को पहले से शॉर्ट में लिख रखा है। अब देखो इसे सॉल्व कैसे करेंगे। हमारा पहला कंडीशन यहाँ पे मौजूद है, बोला जा रहा है ए जो है वो डी के लेफ्ट से दूसरे प्लेस में, ध्यान देना। मोस्ट ऑफ स्टूडेंट को कंफ्यूजन होता है राइट और लेफ्ट, तो ध्यान से सुनना। जब राइट और लेफ्ट में आपको कंफ्यूजन हो तो मैं आपको एक ट्रिक बता रहा हूँ। जब आप क्लॉकवाइज मूव करते हो तो क्लॉकवाइज मूव करने का मतलब क्या हुआ, आप लेफ्ट की तरफ जा रहे हो, और जब आप एंटी क्लॉकवाइज मूव करोगे तो एंटी क्लॉकवाइज जाने का मतलब क्या हुआ, आप राइट की तरफ जा रहे हो। अब यहाँ पे बोला गया ए जो है वो डी के लेफ्ट से दूसरे प्लेस में, देखो यहाँ पे एट प्लेस बना हुआ है, आप कहीं भी पर्सन को रखकर बना सकते हो अकॉर्डिंग टू मैनर। देखो हम यहाँ से बनाना स्टार्ट कर रहे हैं। बोला जा रहा है डी जो है, सॉरी ए जो है वो डी के लेफ्ट से दूसरे प्लेस में, it means ए हमारा यहाँ पे आ जाएगा, इस डी का लेफ्ट इधर होता। आगे आगे बोला गया ई जो है, सॉरी डी जो है वो ई के लेफ्ट से तीसरे प्लेस में, तो इस केस में हम ई को यहाँ रख देंगे और डी जो है वो ई के लेफ्ट से तीसरे प्लेस पर हो जाएगा।
आगे फिर क्या बोला गया? आगे बोला गया सी जो है वो जी के राइट से तीसरे प्लेस में, लेकिन डायग्राम में कहीं भी आपको जी और सी दिख नहीं रहा था तो छोड़ दो, आगे बढ़ते हैं। आगे बोला गया जी और ई नेवर नहीं होगा, इसका ये मतलब इस प्लेस में जहाँ मैं डॉट दे रहा हूँ वहाँ पे जी नहीं बैठेगा, ठीक है। तो जी कहाँ कहाँ बैठ सकता है? जी यहाँ बैठेगा, जी यहाँ बैठेगा और जी यहाँ बैठेगा, ठीक है। अब आगे क्या बोला गया वो देखो, यहाँ पे एक और कंटेंट था जी से रिलेटेड, बोला जा रहा है बी जो है वो जी के राइट से दूसरे प्लेस में, मान लो हम जी को यहाँ बैठाते हैं तो जो यहाँ पे तो ई बैठा हो, इस केस में हमारा जी यहाँ सेट नहीं हो पाता, तो हम क्या करते हैं जी को यहाँ बैठाते हैं। जब जी यहाँ पे आएगा तो इस केस में यहाँ पे कौन आ जाएगा, बी, ये सेट हो जाएगा। और यहाँ पे जो कंटेंट था हमारा कि सी जो है वो जी के राइट से तीसरे प्लेस में, तो ये भी बात आराम से अरेंज हो जाएगा, वन टू थ्री यहाँ पे सी हो जाएगा। अब रह क्या गया, रह गया देखो ये एच जो है वो बी के राइट से तीसरे प्लेस में, तो इस केस में एच हमारा यहाँ पे आता। बचा पर्सन कौन है, एफ, तो बचा हुआ पर्सन एफ अरेंज कर दिया, तो यहाँ पे डी है, यहाँ बी, यहाँ सी, यहाँ ई, यहाँ एच, यहाँ पे एफ, यहाँ पे ए और यहाँ पे जी। आपसे पूछा जा रहा है कि सी के राइट से तीसरे प्लेस में कौन, तो देखो वन टू थ्री यानी एफ है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारा एफ हो जाएगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या वो देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड से। हाँ, ये क्वेश्चन हमारा एनालॉजी का क्वेश्चन बनेगा कैसे वो देखो। ऑस्ट्रेलिया का ऑफिशियल, ऑफिशियल लैंग्वेज जो है वो इंग्लिश है, उसी तरीके से ब्राजील का जो ऑफिशियल लैंग्वेज वो पोर्तुगीज है। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी होगा। ये हमारा डैम इजी क्वेश्चन था, आसानी से बन गया। नेक्स्ट स्लाइड में बढ़ेंगे। नेक्स्ट स्लाइड में हमारा क्वेश्चन क्या वो देखते हैं। हाँ, नेक्स्ट स्लाइड में हमारा क्वेश्चन जो है वो रैंकिंग का क्वेश्चन है। अब ये रैंकिंग का क्वेश्चन बनता कैसे है मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड से बता दूं। क्वेश्चन को आप यहाँ से पढ़ लेना, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड में क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। चलो क्वेश्चन के कंटेंट में है क्या, ध्यान से सुनना। क्वेश्चन में क्या क्या बोला जा रहा है। क्वेश्चन में बोला जा रहा है सोहन का रैंक जो है वो लेफ्ट एंड से टेंथ है। अच्छा ध्यान देना, जब भी कंटेंट में लेफ्ट और राइट का बात होगा तो ऑलवेज देखो हमारा एक ऐसा लाइन बनता है। कैसा लाइन बनता है, देखो ऐसा लाइन बनता है, ठीक है। इस केस में ये हमारा राइट एंड होगा और ये हमारा लेफ्ट एंड होगा। कंटेंट में क्या बोला गया, बोला गया सोहन का जो रैंक है वो लेफ्ट एंड से क्या है, तो सोहन का जो रैंक है लेफ्ट एंड से टेंथ है, ठीक है, बना लिए। फिर कंटेंट में क्या बोला गया, फिर बोला गया करण का जो रैंक, करण नहीं कबीर का जो रैंक है वो राइट साइड से थर्टींथ है। तो जब भी लाइन में दो अलग अलग पर्सन होते हैं तो दोनों के बीच गैप का डायग्राम बनता है। बोला गया सोहन और कबीर के बीच जो है वो नाइन पर्सन है, ठीक है। आपसे पूछा जा रहा है sir total number of person है कितना, तो उस केस में ध्यान देना, जब भी टोटल नंबर ऑफ पर्सन पूछा जाए और क्वेश्चन में दो अलग अलग पर्सन है तो उस केस में हमारा दो तरह का डायग्राम बनता है, एक गैप का डायग्राम बनता है और एक हमारा ओवरलैपिंग का डायग्राम बनता है। तो ध्यान देना, यहाँ पे मैंने गैप का डायग्राम बनाया, तो ध्यान दो। पूछा गया टोटल नंबर ऑफ पर्सन, तो लेफ्ट में जितने भी पर्सन थे, लेफ्ट में कितने पर्सन है टेन, मिडिल में कितना पर्सन है नाइन, इस नाइन को और जो राइट साइड का जो पर्सन उसे ऐड कर देना, तो ये हमारा टोटल पर्सन हो जाएगा। जब आप एडिशन बनाओगे तो एडिशन आपके पास आएगा थर्टी टू, इसका ये मतलब हुआ कि इसका आंसर थर्टी टू हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखना इसका दो आंसर आएगा क्योंकि ओवरलैपिंग का भी तो डायग्राम बन सकता है ना। तो इस केस में एक तो हमारा थर्टी टू आंसर होगा और एक और हमारा आंसर आएगा, वो आंसर क्या होगा मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान देना।
बस ये ध्यान रखना, इसका आंसर थर्टी टू भी होगा। चलो फिर से डायग्राम को ड्रॉ करते हैं। अब इस बार जो डायग्राम बनेगा वो ओवरलैपिंग का बनेगा। बोला जा रहा है सोहन का जो रैंक है वो लेफ़्ट साइड से कितना तो सोहन का रैंक लेफ़्ट साइड से टेंथ है। और फिर कबीर का जो रैंक है वो राइट साइड से कितना है तो कबीर का रैंक राइट साइड से बताया गया थर्टींथ है। और बोला गया था सोहन और कबीर के बीच में कितने परसेंट है, नाइन परसेंट है। और आपसे पूछा जा रहा है टोटल पर्सन है कितना, तो ध्यान देना। जब भी ओवरलैपिंग का डायग्राम बनेगा तो उस केस में क्वेश्चन सॉल्व कैसे होता है वो देखो। बनाने का तरीका, बनाने का तरीका क्या, लेफ़्ट और राइट को जोड़ देना और माइनस करना मिड में जितने पर्सन है प्लस टू, माइनस करना मिड में जितने पर्सन है प्लस टू, ठीक है। तो लेफ़्ट और राइट में कितने पर्सन है, तो लेफ़्ट और राइट का एडिशन हमारा हो जाएगा टेन प्लस थर्टीन, कितना हो जाएगा ट्वेंटी थ्री। अच्छा ठीक है, ट्वेंटी थ्री। मिड में कितने पर्सन है नाइन, और फिर प्लस टू भी करेंगे तो नाइन और टू कितना होगा अलेवन। तो आप क्या करोगे ट्वेंटी थ्री में अलेवन को माइनस कर दोगे तो थ्री माइनस वन करोगे तो कितना होगा टू, और टू माइनस वन करेंगे तो कितना होगा वन, यानी हमारा राइट आंसर ट्वेल्थ होगा। यानी इस क्वेश्चन का हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका दो दो होगा, यानी दो इसका आंसर आएगा, एक आंसर आएगा हमारा थर्टी टू और एक इसका आंसर आएगा ट्वेल्व। तो ध्यान देना किस ऑप्शन में आपका थर्टी टू और ट्वेल्व है वही हमारा करेक्ट आंसर होगा। ये बात आपको तब समझ में आएगा जब आप रैंकिंग पढ़े होंगे, अदरवाइज बाउंस हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारा टू ऑप्शन होता। चलो आगे बढ़ते, अब आगे है क्या वो देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड से। हाँ नेक्स्ट स्लाइड में भी क्वेश्चन हमारा नॉर्मल सा, ध्यान देना। आ, लिखा हुआ वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे फाइव जून और पूछा जाए इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड, तो ध्यान देना इसके लिए थोड़ा सा आपके पास कंसेप्ट होना चाहिए जीए का, ठीक है, यानी करंट अफेयर्स का, स्टैटिक जीएस का। तो ये हमारा एनालॉजी का क्वेश्चन है, बनेगा कैसे वो देखो। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे सेलिब्रेट किया जाता है फाइव जून को, तो international girl child day celebrate किया जाता है ग्यारह अक्टूबर को। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी होगा। चलो आगे बढ़ते हैं, अब आगे है क्या वो देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड से। हाँ ये क्वेश्चन भी हमारा नॉर्मल सा क्वेश्चन में क्या बोला गया ध्यान से सुनना। बोला जा रहा है arrange the following word in the meaningful order, ठीक है, यानी ये जो हमारा यहाँ पे गिवन वर्ड है इसे मीनिंगफुल ऑर्डर में अरेंज करना, ध्यान देना। सबसे पहले क्या होगा जुताई, फिर क्या होगा बुआई, और फिर क्या होगा निराई। यानी जुताई होगा, बुआई होगा, निराई का मतलब देखभाल करना होता है, पानी वगैरह बटाना होता है, और फिर क्या होगा कटाई। तो इस केस में पहले थ्री होगा, फिर फोर आएगा, फिर टू आएगा और फिर वन आएगा। थ्री फोर टू वन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर होगा। चलो आगे।